जंगल जितना ज़्यादा खूबसूरत उतना ही ज़्यादा खतरनाक। यहाँ आपको देखने को मिलेंगे प्यारे प्यारे से जानवर जिनको देख के आपका मन खुश हो जाएगा। लेकिन इसके साथ ही यहाँ पर है कुछ खतरनाक जानवर जिनको देख के आप भागे बिना रह नहीं पाओगे। आपको भागना ही पड़ेगा वरना आपका गेम खत्म हो जाएगा। इसके अलावा इस world में बहुत सारे मैजिकल आइटम्स भी हैं, बहुत सारी मैजिकल चीज़ें हैं, बहुत सारे मॉन्स्टर्स भी हैं, तो उनसे भी हमारा सामना होगा। लेकिन उससे पहले हमें प्रिपेयर होना होगा। एंड हाँ, इस world में हम सर्वाइव करने वाले हैं 100 Days. देखते हैं हम सर्वाइव कर पाते हैं या नहीं। सो या बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। Welcome to the jungle safari. Alright gamers, तो स्वागत है आप सभी का एक न्यू गेम प्ले सीरीज में। तो आज से हम शुरू करने वाले हैं Jungle Safari. काफी मजा आने वाला है, काफी फन सीरीज होने वाली है। बहुत ज्यादा हम यहाँ पर एक्सप्लोरेशन करने वाले हैं। एंड वहां पर सामने की तरफ भाई शुरुआत में हमें शेर दिख गया है, बट उसने हमें देख लिया ना, तो मतलब ये सीरीज यहीं पे खत्म होने वाली है, आगे बढ़ेगी भी नहीं ये सीरीज। एंड वहां पर मुझे गेंडे दिख रहे हैं, यस, अगर इंग्लिश में बोलना चाहो तो राइनोज, तो उनसे भी हम अभी टक्कर नहीं ले सकते। फटाफट पहले तो जो है हम लकड़ी इकट्ठा कर लेते हैं यार। लकड़ी इकट्ठा करनी बहुत ज़रूरी है क्योंकि अभी तो यहाँ पर सर्वाइव करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होने वाला है, क्योंकि हम हैं जंगल के बीचों बीच। एंड ना सिर्फ जंगल, यहाँ पर आपको हर टाइप के बायोम्स मिलेंगे एंड हर बायोम में अलग अलग टाइप के जानवर्स होंगे एंड बहुत ज़्यादा जो है खतरनाक होने वाला है यहाँ पर सर्वाइव करना। तो हमें प्रिपेयर होना पड़ेगा जल्दी से। एंड लकड़ी काटना तो मैंने शुरू कर दिया है एंड बहुत टाइम लग गया इस लकड़ी को कटने में, बट फाइनली हमें सात लॉग्स मिल चुके हैं एंड इससे हमारा काम हो जाएगा। एंड हमारे पास एक एनिमल डिक्शनरी है, एक फॉरेस्ट्री की डिक्शनरी भी है शायद बुक। तो ये दोनों बुक्स ना बहुत ज़्यादा काम की है। एनिमल डिक्शनरी से हमें पता चलेगा कि कौन से जानवर को हम किस तरह से टेम कर सकते हैं, उसको क्या पसंद है एंड कहाँ पर मिलेगा हमें। एंड दूसरी चीज़ फॉरेस्ट्री का है, वो हम बाद में देखेंगे क्योंकि इसमें ना बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी अलग अलग चीज़ें हम कर सकते हैं यहाँ पर, तो ये हम बाद में देखेंगे। फिलहाल हमारा फोकस है world को एक्सप्लोर करना एंड खुद को पावरफुल बनाना। तो ये दोनों बुक्स हैं, आगे जाके हमारे बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। बट फिलहाल हमें क्या करना है, अपने लिए बनाने हैं कुछ टूल्स, जिससे ना अगर हमारा सामना किसी जानवर से हो जाए तो कम से कम हम इतना तो प्रिपेयर रहे कि यार जान बचा ले अपनी, क्योंकि हम खेल रहे हैं Hardcore world में। एक बार सांप ने हमें काटा ना तो भाई world खत्म, गेम खत्म, सीरीज खत्म। एंड वेट, स्केलेटन्स, ओके, तो हम ना जंगल में हैं तो हमें एक चीज़ का और ध्यान रखना है कि पहले तो भाई यहाँ से भागो यहाँ से। एंड नहीं नहीं, मेरी आधी हेल्थ चली गई। ओ नहीं, आराम से आराम से फटाफट से निकलते हैं यहाँ से।
भाई मेरे जो क्राफ्टिंग टेबल भी वही छोड़ के आनी पड़ गई यार। एंड यहाँ पर जंगल है तो डार्क एरियाज बहुत ज़्यादा है, पेड़ बहुत ज़्यादा है, तो यहाँ पर ना बहुत ज़्यादा मॉब्स स्पॉन होंगे, तो इस बात का भी हमें ध्यान रखना पड़ेगा। शुरू में सर्वाइव करना तो बहुत ज़्यादा मुश्किल है। अभी ना यहाँ से निकलते भाई, बच गया वहाँ से मैं, बहुत ज़्यादा हेल्थ चली गई है मेरी। तो अभी तो हमें सबसे पहले जो है खाने की व्यवस्था करनी पड़ेगी एंड जल्दी से मुझे यहाँ पर कुछ जानवर देखने पड़ेंगे, शिप्स मिल जाए, काउज मिल जाए तो अपना काम हो जाएगा। बट यहाँ पर कुछ भी नहीं दिख रहा है मुझे। ओके, माउंटेन्स काफ़ी बड़े बड़े हैं यहाँ पर, तो जल्दी से एक काम करता हूँ मैं कि अपने जो टूल्स ना अपग्रेड कर लेता हूँ स्टोन में, तो स्टोन में अपग्रेड करता हूँ। एंड इसके साथ ही ये सीरीज़, वैसे मेरा ओरिजिनल प्लान है ऑलमोस्ट तीन या चार पार्ट का, तो अगर ये सीरीज़ आपको पसंद आती है एंड कैसा परफॉर्म करती है उस हिसाब से हम इसको कंटिन्यू भी कर सकते हैं। बट देखते हैं, फिलहाल तो चालू करते हैं एंड देखते हैं आप लोगों को कैसी लगती है ये सीरीज़, क्योंकि फन काफ़ी होने वाला है इस सीरीज़ में, काफ़ी मज़ा आने वाला है। तो ये बन गई हमारी स्टोन की पिकैक्स। अभी बना लेते हैं हम, एक सेकेंड, तो सारे टूल्स बना ही लेते हैं एक बार, थोड़ी सी और स्टिक्स बना लेता हूँ मैं, तो स्टोन के टूल बना लेते हैं। उसके बाद थोड़ा बहुत यहाँ पर कोल भी मुझे दिख रहा है तो वो भी मैं इकट्ठा कर लेता हूँ। ओके, तो कोल आ चुका है हमारे पास, तो खाना पकाने में कोई दिक्कत नहीं होने वाली, बस अब खाना ढूंढना है। तो ओके, तो फाइनली बहुत देर भटकने के बाद शिप्स मिल चुकी है एंड दो गई। एंड यहाँ पर बहुत ज़्यादा शिप है, तो हमारा बेड भी बन जाएगा क्योंकि बहुत जल्दी जो है नाइट होने वाली है। आजा भाई, लास्ट शिप बची हुई है, तू वहाँ क्या कर रही है यार, तेरे को फैमिली के साथ भेजते हैं। ओके, एंड यहाँ पर लामा भी है, तो लामा का तो वैसे अपने कोई काम भी नहीं है। तो अभी हम बनाते हैं जल्दी से अपने लिए फर्नेस। एंड बहुत ज़्यादा स्लो हो चुका हूँ मैं, ये देखो भाई चला भी नहीं जा रहा है, बहुत भूख लग रही है मुझे। तो बनाते हैं एक अपने लिए फर्नेस एंड कोल तो अपने पास है, तो जल्दी से बस खाना पक जाए एंड खाना खा लूँ मैं। तो पेट पूजा तो हो चुकी है, अब ना जल्दी से बना लेते हैं बेड एंड हमारे सोने की भी व्यवस्था हो गई है, नाइट भी होने वाली है तो सो जाते हैं। ओके, तो एक अच्छी नींद के बाद मैं फिर से लग गया हूँ कोल तोड़ने में। यार कोयला मुझे बहुत ज़्यादा चाहिए एंड जब तक हमारा सामना जो है खतरनाक जानवरों से नहीं होता है, काफ़ी अच्छा लग रहा है यहाँ पर घूमना फिरना। एंड पिग्स को तो हम भाई कहाँ जा रहा है। ओके भाई, इसके ना सर्वाइवल इंस्टिंक्ट्स काफ़ी तगड़ी थी, पहले ही भाग गया वो। आ, ये तो गया। चलो खाने की व्यवस्था हमारी हो चुकी है एंड बहुत ज़्यादा पिग्स है यहाँ पर। तू कहाँ बच रहा है भाई? चलो इसका काम हो गया। यहाँ पर हॉर्स भी है बट मेरे पास सैडल नहीं है यार, क्या ही करें अब। एंड गहरे जंगल में जाने से हमें बचना होगा क्योंकि वहां पर बहुत सारे, वेट ये क्या था, शायद से बीस थी ये, तो ये भी हमारे ऊपर अटैक कर सकती है भाई। लाल मधुमक्खियाँ थी। एंड वेट वहां पर क्रोकोडाइल है, यस मगरमच्छ है बट बच्चा है वो, बड़ा नहीं है तो सही है। बाकी नज़ारा यहाँ पे काफ़ी खूबसूरत लग रहे हैं बट मुझे जल्दी से लावा भी है यहाँ पर। ओके तो अभी ना मुझे क्या करना है, सबसे पहले विलेज ढूंढना पड़ेगा। अगर हमें जल्दी विलेज नहीं मिला ना तो हमारी बैंड बच जाएगी यार, बहुत तगड़ी वाली, क्योंकि यहाँ पर भाई बहुत ज़्यादा खतरा है। अभी तक तो हम खुले एरिया में घूम रहे हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है, क्योंकि यहाँ पर खुले एरिया में ज़्यादातर जो है जानवर थोड़े से कम होते हैं। यहाँ पर गोट्स हैं, तो गोट का तो क्या ही करूँगा मैं भाई, इनको मारा मैंने एंड इन्होंने मेरे सिंग विंग घुसा दिया तो दिक्कत हो जाएगी। तो अभी एक काम करते हैं भाई, जंगल सामने की तरफ ही है एंड यहाँ पर कुछ पिग्स हो रहे हैं, कुछ काउज हो रहे हैं, मतलब कि समझ रहे हो ना। ओके, तो इसी के साथ ही महीने भर का हमारे पास खाना तैयार हो चुका है। एंड यहाँ पर बहुत अजीब अजीब सी आवाज़ें भी आती है कभी कभी। एंड ये जंगल बहुत ज़्यादा डार्क है, बहुत ज़्यादा खतरनाक भी लग रहा है, तो मैं रिस्क नहीं लेने वाला। वैसे जाना तो पड़ेगा क्योंकि यार खुला एरिया जो है पूरा ख़त्म हो चुका है। अभी ना जंगल के अंदर जाने के अलावा हमारे पास कोई रास्ता भी नहीं है। और काउज है यहाँ पर, तो यहाँ पर पक्षी भी हैं थोड़े बहुत, तो खाना और इकट्ठा कर लेते हैं भाई जितना खाना मिल सकता है। एंड इसकी सर्वाइवल इंस्टिंक्ट्स काफ़ी तगड़ी थी यार। यहाँ पक रहा है हमारा खाना, थोड़ा सा मैंने खाना पकाने के लिए डाल दिया था। वेट what, भाई ये कैसी आवाज़ थी, ऐसा लग रहा है किसी ने गन फायर किया था यहाँ पर। एंड ये तो फूल थे यार, इससे पहले शायद वहां पे कुछ निकल रहा था यार, I don't know क्या था ये। तो स्टिक तो मैं ले लेता हूँ। एंड वेट, वहां पर आग जल रही है। ओके, इस तरह से तो ये जंगल पूरा जल के बर्बाद हो जाएगा। एंड यहाँ पर मुझे ना काफ़ी खतरनाक सा फीलिंग आ रही है, तो यहाँ से मैं जल्दी से निकलता हूँ इससे पहले कि ये आग और फैले। तो भाई खाना वाना तो पकता रहेगा, फटाफट से सारे आइटम्स ले लेता हूँ मैं एंड निकलता हूँ, क्योंकि अभी मैं प्रिपेयर नहीं हूँ यार, ना तो मेरे पास आर्मर है, कुछ भी नहीं है। एंड यहाँ पर अगर किसी ने मुझ पर अटैक कर दिया ना तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी मेरे लिए। तो यार बहुत दिनों से मैं यहाँ पर भटक रहा हूँ, लेकिन ये प्लेन मैदान भी बहुत ज़्यादा बड़ा है, चारों तरफ से मैंने इसको देख लिया है, बट ना तो मुझे विलेज का आता पता लग रहा है। वेट, यहाँ पर ओके, इन्होंने गोट को मार दिया। मुझे तो लगा था यार काफ़ी अच्छे पक्षी हैं, बट नहीं जा सकता इनके पास में। अगर मैं इनके पास गया ना, यहाँ पर मुझे कुछ स्ट्रक्चर भी दिख रहा है, तो इन्होंने अटैक कर दिया ना तो फिर यार मामला थोड़ा सा गड़बड़ हो जाएगा। तो मैं ना दूसरी साइड पे निकलता हूँ यहाँ पर एंड then देखते हैं कि यार हम कहाँ से निकल सकते हैं। अगर कोई रास्ता नहीं मिलेगा तो फिर जंगल के बीच से ही निकलना पड़ेगा। एंड यहाँ पर नाइट भी होने वाली है, तो भाई सोने की भी व्यवस्था कर लेते हैं। वेट, ये क्या था, ये कैसा अफेक्ट मिला मुझे भाई, आधी हेल्थ चली गई मेरी। भाई यहाँ पे कुछ भी हो सकता है यार, जल्दी से मुझे विलेज ढूंढना पड़ेगा एंड then mining करने के लिए भी जाऊंगा मैं, बट पहला काम विलेज ढूंढना है। एंड ये जगह कितनी ज़्यादा खूबसूरत है, ये फूल यार कैसे निकलते हैं यार अंदर से, भाई ये काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं यार।
एंड सामने की तरफ तो लावा है भाई, इधर तो लावा है। तो यार नाइट होने वाली है एंड यहाँ पर मैंने खाना पकाने के लिए डाल दिया है, बेड भी यहीं पर है तो यहीं पर सो जाएंगे। ओके तो खाना हमारा पक चुका है, कुक हो चुका है सारा एंड महीने भर का राशन पानी हमारा हो चुका है, कोई दिक्कत नहीं है। इतना सारा खाना तो यार ज़रूरत ही नहीं पड़ती, कहीं फाइट होती है तो वहाँ पर ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। तो निकलते हैं यहाँ से। एंड वेट, यहाँ पर मुझे एक स्ट्रक्चर दिख रहा है। लास्ट टाइम तो मैं नहीं जा पाया था क्योंकि यार वहाँ पे वो बर्ड्स बहुत खतरनाक थी, बट यहाँ पर थोड़ा आराम आराम से चलते हैं, हो सकता है यहाँ पर कोई खतरा तो नहीं है। वेट ये क्या है? ओके तो ये रकून है शायद से गिलहरी। तो यहाँ पर एक सैडल है, कुछ नेम टैग्स हैं एंड यहाँ पर एक क्रोकोडाइल की चेस्ट प्लेट भी है। ओके तो ये ना बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है हमारे लिए। स्विम स्पीड मिल रही है, सात का आर्मर मिल रहा है, और क्या चाहिए। एंड लुक भी यार काफ़ी ज़बरदस्त है इसका। तो सारे आइटम मैं यहाँ से रख लेता हूँ। एंड गन पाउडर भी है तो ठीक है, ये भी काम आ जाएंगे, मेलन काम आ जाएंगे एंड बोन भी काम आ जाएंगे। अगर रास्ते में हमें वुल्फ मिलता है तो उसको हम टेम कर सकते हैं, जो कि हमारी हेल्प करेगा यार, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। एंड आर्मर काफ़ी अच्छा है यार, इसके लेगीज एंड सारे बनाऊंगा ना मैं तब काफ़ी ज़बरदस्त लगने वाला है। प्रोटेक्शन भी काफ़ी अच्छा है। तो अभी ना मेरे पास और ज़्यादा कोई रास्ता है नहीं, अब मैं जाने वाला हूँ इस जंगल के बीच में से। बस आशा यही है कि यार शेर चीतों से, भालू से, इनसे सामना ना हो जाए, क्योंकि यार बिना सांस रोके भी नहीं सो पाऊंगा मैं, भालू आ गया तो। वैसे अभी तक तो एक भी जंगली जानवर, वेट, जंगली जानवर से सामना नहीं हुआ था, बट हमें विलेज मिल गया है एंड यहाँ पर विलेजर भी है। भाई कैसे हो तुम एंड इतने घने जंगल में कैसे रह रहे हो यार, मतलब डर नहीं लगता क्या? पूरा एकदम इन्होंने कैंप बना रखा है यहाँ पर। एंड ये तो कुछ बोलने के लिए तैयार भी नहीं है। एंड ये ऊपर क्या कर रहा है अपने घर के? भाई घर के ऊपर कौन काम करता है यार, घर के ऊपर बैठा है वो। तो यहाँ पर इसके अंदर चलते हैं एंड यहाँ पर कुछ भी नहीं है। तो इस साइड से ओके, यहाँ पर काउज हैं, तो ये अच्छा है कि यार हमें गायों को पकड़ के नहीं लाना पड़ेगा, इन्हीं को ब्रीड करवा देंगे एंड हमारा काम हो जाएगा। वैसे दो चार घर तो मैंने देखे हैं बट कुछ खास मिला नहीं है। वैसे मैं प्लान कर रहा हूँ, यहाँ पे एक चेस्ट और है एंड इसके अंदर एमरल्ड्स हैं। तो वैसे मैं सोच रहा हूँ कि यार यहीं पर अपना घर बना लेता हूँ। तो यार यहाँ पर लूटने का ज़्यादा कोई मतलब है नहीं, जब भी कोई चीज़ चाहिए होगी बाद में ले लेंगे। तो यहाँ पर मैं कोई जगह देखता हूँ जहाँ पर जो है हम अच्छे से अपना घर बना सकें। एंड ये विलेज काफ़ी सही लग रहा है यार, यहाँ पर लुक काफ़ी अच्छा आएगा विलेज का। तो यहाँ पर तो ठीक है, मैं आ गया था शायद पहले, तो इसको करते हैं बंद। एंड यहाँ पर एक चेस्ट और है जिसके अंदर कुछ पंपकिन सीड है, तो ये काम आ सकते हैं। एंड यहाँ पर आयरन गोलम भाई साहब है हमारे, एंड ये हमारा डिसइंचेंट है। तो ठीक है, यहाँ पर विलेजर्स की घंटी पड़ी हुई है, बेल पड़ी हुई है, तो सही विलेज लग रहा है मुझे, सही एनवायरनमेंट है, काफ़ी अच्छा। तो यहाँ पर मैं देखता हूँ कि यार कहाँ पे अपना जो है घर बना सकता हूँ। वेट, यहाँ पे मैं फंस गया हूँ। तो यहाँ पर थोड़ी सी हाइट पे मुझे एक घर दिख रहा था एंड फाइनली पहुँच गया हूँ मैं वहाँ पर। एंड इसके अंदर चल के देखते हैं, ये थोड़ा सा मुझे अलग टाइप का घर दिख रहा है। एंड यहाँ पे एक चेयर भी है, नहीं ये कुछ अलग सा है आइटम। यहाँ पर हम कोई सैंपल रख सकते हैं एंड उसको एग्जामिन कर सकते हैं। ओके, तो ये ना मधुमक्खी पालन वाला है, बीज को पालने वाला है, तो इसके लिए हमें चीज़ें समझनी पड़ेगी। बट फिलहाल ये वाली चीज़ें मैं अभी नहीं करने वाला क्योंकि इसमें ना बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है एंड हमारे पास भाई टाइम नहीं है। इससे पहले कि यार अटैक वटैक होने लग जाए हमारे ऊपर, तो पावरफुल बनना है यार खुद को। एंड कैंडल्स है यहाँ पर, बी स्मोकर है जैसा मैं बोल रहा था। एंड यहाँ पर बहुत सारे ग्राफ्टर भी है, तो बहुत सारी मधुमक्खी पालन वाले आइटम्स हैं, तो काम आएंगे ये आप बाद में। ओके, तो घर के टॉप पे मैं पहुंच चुका हूं एंड यहाँ से हम जो है पूरा विलेज भी देख सकते हैं। घर के पास ही पेड़ था, वहाँ पे मैं चढ़ गया हूँ। एंड यहाँ पर समुद्र भी है पास में, नदी भी है, तो यार काफ़ी सही जगह दिख रही है मुझे। एक काम करते हैं ना, यहीं पर अपना घर बना लेते हैं एंड काफ़ी सही लगेगा यार यहाँ पर। तो फिलहाल के लिए इसी घर को अपना बना लेते हैं, बाद में ना नया घर बना देंगे अपने लिए। ओके, तो अब बारी है वो काम करने की जिसके बिना minecraft अधूरा है, माइनिंग। यस, माइनिंग करने का टाइम आ चुका है। बहुत ज़्यादा माइनिंग करनी है हमें, आयरन चाहिए, डायमंड चाहिए एंड देखते हैं और क्या क्या मिल सकता है। सो लेट्स गो। थोड़े दिन अब सिर्फ माइनिंग ही करने वाले हैं हम। सो, बहुत ज़्यादा मैंने माइनिंग कर ली है, आयरन मुझे मिल चुका है, गोल्ड मिल चुका है एंड अभी मैं आ चुका हूँ एक केव के अंदर, क्योंकि यार मैं जा रहा था वाइल्ड लेवल 11 पर एंड रास्ते में ये केव मिल चुकी है। एंड केव में हमें बहुत ज़्यादा सही चीज़ें दिख रही है मुझे, आयरन दिख रहा है, गोल्ड दिख रहा है, कोल भी दिख रहा है। तो थोड़ा बहुत और एक्सप्लोर करते हैं यहाँ पर एंड देखते हैं क्या मिलता है। ओके, अभी तक तो सिर्फ आयरन एंड वेट, यहाँ पर एक ज़ोंबी है तो इसको मारते हैं फटाफट से। अभी तक एक भी ज़ोंबी को नहीं मारा है मैंने, तो ये गया। ओके, तो ये शायद से फ्रोजन ज़ोंबी था, चलो ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। एंड यहाँ पर ओके लावा है एंड शायद से रिवीन है यहाँ पर। ओके, तो हमें फाइनली रिवीन मिल गया एंड अब डायमंड मिलना बहुत ज़्यादा इजी हो जाएगा, क्योंकि रिवीन के यहाँ पर यार डायमंड तो मिल ही जाते हैं। तो अभी ना लाइट अप तो मैंने कर दिया है यहाँ पर एंड डायमंड मुझे सामने ही दिख रहे हैं। ओके, बहुत ज़्यादा लकी रहे हम भाई, रिवीन मिलते ही हमें डायमंड मिल गए।
तो वाटर का फ्लो जो है मैंने कोबल स्टोन के साथ रोक दिया है। अब हम आराम से डायमंड निकाल सकते हैं। एंड ये डायमंड की आवाज़, मतलब आप कितने भी मोड्स खेल लो, कितनी भी बार गेम खेल लो, कितने भी प्रो हो जाओ, बट जब डायमंड मिलता है ना तो यार अलग ही खुशी होती है, अलग ही सेटिस्फेक्शन मिलता है। एंड यहाँ पर और डायमंड्स है भाई, डायमंड का तो खजाना मिल गया हमें। तो मतलब जितने हमें डायमंड चाहिए थे, एक सेकंड बह के कहीं लावा में ना चले जाए, बाकी कोई दिक्कत नहीं है मुझे। वैसे मैंने फ्लो तो रोक दिया है वाटर का, तो लावा में तो नहीं जाने चाहिए। एंड एक वो रहा, चलो डायमंड तो बहुत ज़्यादा मिल गए, पिकेक्स बन जाएगी, बारह मिल गए यार, एक्स भी बन जाएगी एंड काफ़ी ज़्यादा काम हो जाएंगे यार, काफ़ी सही। एंड आयरन तो बहुत है एंड सामने लैपिस भी है तो उसको भी निकालते हैं। ओके तो पहुंच ही चुके हैं ऑलमोस्ट। ओके पहुंच गए, तो लैपिस भी ले ही लेते हैं बाद में, वैसे और चाहिए होंगे तो एक ही ब्लॉक था तो तीन चार तो मिल ही जाएंगे, लैपिस काफ़ी ज़्यादा मिल जाते हैं। तो यार फिलहाल के लिए मेरे हिसाब से इतनी माइनिंग बहुत है, काफ़ी अच्छा माइनिंग सेशन रहा हमारा। आयरन काफ़ी ज़्यादा मिल गए, गोल्ड मिल चुका है, लेपिस मिल चुका है एंड सबसे ज़रूरी बारह डायमंड्स मिल चुके हैं। तो आयरन भी हम बाद में निकाल लेंगे, बहुत सारा आयरन है एंड चमक भी रहा है तो ढूंढने में भी ज़्यादा दिक्कत होती नहीं है। तो माइनिंग सेशन हो चुका है कंप्लीट, बारह डायमंड है हमारे पास। तो सबसे पहले बनाते हैं पिकेक्स एंड देन हम बना सकते हैं अपने लिए मे बी एक, नहीं चेस्ट प्लेट नहीं बनाते हैं क्योंकि वैसे इसका आर्मर ज़्यादा अच्छा है, टफनेस भी ज़्यादा है, बट फिलहाल हमारे पास चेस्ट प्लेट है तो काम चल जाएगा। तो एक्स मैंने बना ली है। अभी एक काम करते हैं, कितने डायमंड बचे हैं, छः डायमंड बचे हैं एंड आयरन तो अपने पास काफ़ी ज़्यादा है, तो आयरन का एक काम करते हैं, लेगी और बाकी है तो लेगी बना लेते हैं, कहाँ गई ये रही। तो आर्मर सूट हमारा पूरा हो चुका है। एक जो है क्रोकोडाइल का चेस्ट प्लेट है जो कि स्विम में काफ़ी फास्ट है, प्लस वन का हमें स्विम मिल जाता है उसमें। तो अभी एक स्वॉर्ड और बना लेते हैं डायमंड की, देन हमारे पास चार डायमंड बच जाएंगे जो कि हमारी एन्चेंटमेंट टेबल में काम आ जाएंगे। उसके बाद माइनिंग तो खैर और करनी ही है, इतनी सी माइनिंग से तो कुछ नहीं होने वाला। तो यहाँ पर सारी चीज़ें सेटल्ड है मेरे हिसाब से। तो भाई यहाँ से व्यू कितना प्यारा लग रहा है यार। तो अभी हम जा रहे हैं ओशन के पास ताकि हमें ना थोड़े से शुगर कैन्स मिल जाएं एंड सबसे ज़्यादा चांसेस हैं ओशन के पास, नदी के पास हमें मिल जाते हैं वैसे शुगर कैन्स। तो सामने डार्क जंगल है पूरा, डार्क लॉक्स का, तो डार्क लकड़ी अगर हमें चाहिए होगी तो यार काफ़ी ज़्यादा पास में मिल गई हमें। तो ये काम काफ़ी सही है। एंड ये मछलियाँ कैसी है भाई, अजीब सी दिख रही है मुझे, नाम भी नहीं पढ़ने दे रही है। पीच, ओके, तो इसका नाम पीच है एंड थोड़ी यूनिक सी है, बट ठीक है, अपने को कोई ज़्यादा ज़रूरत है नहीं अभी। तो अभी चलते हैं हम सामने वाला आइलैंड पर एंड यहाँ पर ना एरिया बहुत ज़्यादा डार्क होगा। वेट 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 वेट, यहाँ पर भालू भी है भाई, ये मेरे पीछे दौड़े इससे पहले। स्केलेटन्स भी है यहाँ पर, क्योंकि ना एरिया बहुत ज़्यादा डार्क है, सारे डार्क ट्रीज हैं। तो भालू हिला भाई, यहाँ से भागो जल्दी से, इससे पहले कि वो हमें देख लें। एंड कचूमर बना दे अपना, निकल चलते हैं यहाँ से। थोड़ा सा उस साइड पे चल। ओके शुगर कैन सामने की तरफ ही मिल गए, काफ़ी सही यार, शुगर कैन्स मिल गए हमें। बस हमें जो है यहाँ पर क्रीपर्स एंड स्केलेटन्स का ध्यान रखना है, क्योंकि यहाँ पर ना एरिया बहुत ज़्यादा डार्क है, तो मुझे लाइट अप भी करना पड़ेगा इस पूरे जंगल को, ताकि ना ज़्यादा मतलब जब भी हम इस साइड में आए तो यार दिक्कत ना आए ज़्यादा। तो शुगर कैंस तो मैंने सारे ले लिए हैं। अभी ना यहाँ पे ओके, यहाँ पे लावा भी है, तो लावा चाहिए तो यहाँ पे आ सकते हैं हम, काफ़ी ज़्यादा पास में है, तो ये भी ठीक है। एंड यहाँ पर तो सारा प्लेन एरिया आ चुका है। एंड नहीं यार इस साइड में मुझे नहीं जाना है, तो यहाँ पर हम जंगल ज़्यादा बड़ा तो नहीं लग रहा है मुझे वैसे। एंड यहाँ पर ज़ॉम्बीज़ भी हैं, तो शील्ड ले लेते हैं अपन, क्योंकि स्केलेटन्स होंगे तो भाई तीर बहुत तेज़ मारते हैं भाई हार्डकोर में। तो यहाँ पे ज़ॉम्बी तो गया, मॉन्स्टर हंटर बन चुके हैं हम। वैसे हमने केव के अंदर भी तो एक ज़ॉम्बी को मारा था। वेट वेट, स्केलेटन आ गया जिसकी मैं बात कर रहा था, शायद वो फ्रोजन ज़ॉम्बी था। ओ नहीं, मेरी आधी हेल्थ, ओके मार दिया हमने, फाइनली मार दिया उसको। एंड यहाँ पर सामने की तरफ मुझे एक स्केलेटन और दिख रहा है, बट यहाँ पर मैं लाइट अप करता हुआ एक काम करता हूँ साइड साइड से। ओ नहीं, creeper, wait wait wait, creeper से पंगा। और वेट, मगरमच्छ था ये। अरे नहीं नहीं, ओ भाई ये कहाँ ले जा रहा मुझे, इसने मेरा पैर पकड़ लिया। ओ नहीं, गया मैं। ओ बच गया भाई, मुझे लगा था मेरा गेम खत्म। एंड एक और आ रहा है, नहीं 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 नहीं, फटाफट से निकलो यहाँ से भाई, बहुत कम हेल्थ बची है मेरी। उसने मेरा पैर पकड़ के भाई खींच लिया था मुझे, ऐसा लग रहा था यार पानी के अंदर उसके घर पे ले जाना चाह रहा था मुझे, नाश्ता समझ रहा था मुझे, बट फाइनली हम बच गए। सिर्फ थ्री हर्ट्स बचे थे यार, एक बार और अटैक होता ना उसका तो मैं मर जाता। एंड पीछे से दूसरा मगरमच्छ भी आ गया था, तो यार हमें थोड़ा सा संभल के रहना पड़ेगा। हार्डकोर वर्ल्ड है यार, इस तरह से हम नहीं कर सकते भाई कि दिक्कत हो जाती है। अभी तो भाई मार दिया, मेरे हाथ में स्वॉर्ड थी जो काफ़ी अच्छा रहा। अभी एक काम करते हैं, शुगर कैंस यहाँ पर बो देते हैं, वैसे मगरमच्छ आना जाए बस वही टेंशन है मुझे, पानी के पास में ही है हम तो ठीक है। पता नहीं वो भाई था, बीवी थी, कौन थी भाई, जो बच गई ना वो बदला ज़रूर से लेने आएगा दूसरा मगरमच्छ, तो हमें ध्यान रखना पड़ेगा। चलो यार शुगर कैंस तो हमने बो दिए हैं, बस ये ग्रो हो जाए एंड पूरा एरिया भर देंगे हम शुगर कैन से, कमी नहीं होनी चाहिए कोई भी शुगर कैन की, ताकि जब भी हम जो है एन्चेंटमेंट टेबल बनाए कोई दिक्कत ना हो। हमारा खेत भी जो है कंप्लीट हो चुका है, बस यहाँ पे वीट बो देता हूँ मैं, ताकि ना हम गायों को जो है ब्रीड करा सके एंड लेदर मिल सके, खाना मिल सके हमें। एंड भाई तितलियाँ उड़ रही है यहाँ पर। एंड ये जो हमें स्काई फ्रेगमेंट पता नहीं क्या क्या मिल रहे हैं, इनका क्या यूज़ है ये तो मुझे नहीं पता, बट ठीक है। एंड ये हो चुका है हमारा सारा सीड ख़त्म। चलो सीड्स हमारे सारे ख़त्म हो गए। अभी एक काम करते हैं, पंपकिन जो सीड्स है ना उनको यहाँ पर लगा देते हैं। एंड यहाँ पर ना विलेजर्स का खेत था तो उसको मैंने तोड़ दिया एंड पूरी जगह समतल कर दी। भाई क्या ही करेंगे वो छोटे से खेत का, भाई मतलब आठ दस तो वहाँ पे गेहूँ उगते हैं, भाई कौन खाएगा कौन क्या करेगा। तो अभी ना एक काम करते हैं, ये सब तो ठीक है, आ, हमारे पास ना वीट पड़ा हुआ है तो इससे ना हम एक काम कर सकते हैं, गायों को जो है ब्रीड करा सकते हैं। तो इनको खिलाते हैं वीट एंड बढ़ाते हैं अपनी जनसंख्या यार। लेदर भी चाहिए होगा हमें, फूड भी चाहिए होगा, तो जनसंख्या बढ़ चुकी है एंड इसको खिला लेते हैं, बाकी का वीट बाद में और ग्रो हो जाएगा। ओके तो अब टाइम आ चुका है अपने लिए घर बनाने का। तो पहले हमें पुराना घर तोड़ना पड़ेगा ताकि हम एक अच्छा सा घर बना सके जिसके अंदर हम स्टोरेज सारी चीज़ें आ जाएं, एन्चेंटमेंट टेबल आ जाए, भाई किसी चीज़ की कमी ना रहे। छोटा सा है ये घर तो केबिन वाला, तो इसको मैं तोड़ देता हूँ एंड देन जगह क्लियर करता हूँ अपने घर बनाने के लिए। एंड काफ़ी अच्छा सा घर बनाएंगे हम। जगह हो चुकी है क्लियर एंड एक मेहमान भी आए हैं हमारे विलेज में, बट इनका कोई मतलब है नहीं भाई। इनमें से कोई भी चीज़, वैसे ट्यूब कोरल का पता नहीं क्या यूज़ होता है, बट uh, मुझे कुछ भी नहीं चाहिए। तो यहाँ पे जगह मैंने पूरी क्लियर कर दी है। यहाँ पर हम बनाएंगे अपना घर, काफ़ी ज़बरदस्त लगने वाला है। बट उसके लिए मुझे चाहिए जंगल लोग एंड uh, उसके लिए मुझे ढूंढना पड़ेगा जंगल को। तो अभी एक काम करते हैं, जंगल बायोम को ढूंढना पड़ेगा जहाँ पर मुझे जंगल लोग मिलेगी। तो कुछ आयरन पिकेक्स बना लेते हैं क्योंकि बार बार जाना होगा नहीं। वैसे अगर पास में मिल जाए तो काफ़ी अच्छा, मिल जानी चाहिए क्योंकि जंगल वाला एरिया ज़्यादा है तो मिल जाएगी। एंड बहुत सारी जंगल लॉग्स मैं लेके आने वाला हूँ। तो निकलते हैं फॉर मिशन जंगल लॉग। वैसे पास में मिल जाना चाहिए, ज़्यादा दिक्कत होगी नहीं। बोट मैंने बना ली है एंड रास्ते में अगर कहीं हॉर्स मिल गया तो उसको भी लेके आ जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। एंड नज़ारा काफ़ी ज़बरदस्त है यार, ये वर्ल्ड काफ़ी खूबसूरत है। तो यार ज़्यादा दूर तो मैं नहीं आया, थोड़ा सा दूर ही मुझे जो है जंगल ट्रीज दिख चुके हैं एंड पूरा जंगल बायोम है। वैसे मतलब बोट से ही नहीं आया हूँ, रास्ते में मतलब ज़मीन भी थी, तो यहाँ पे रास्ते में फिर से मैंने बोट पकड़ ली थी एंड काफ़ी अच्छा लग रहा है। फाइनली हम जिस चीज़ के लिए आए थे वो हमें मिल चुकी है। अभी ना यहाँ पर एक ध्यान रखना पड़ेगा, स्केलेटन्स बाय ज़ॉम्बीज़। भाई जिनकी मैं बात कर रहा था, बात करने से पहले ही आ गए, एक तो गया। एंड यहाँ पर स्केलेटन्स क्रीपर्स बहुत ज़्यादा होंगे, तो इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है। एंड स्टार्ट हो चुके हैं हम, जंगल लोग मिलना स्टार्ट हो चुकी है। बहुत सारी जंगल लोग हमें तोड़नी है, बहुत सारी पिकेक्स मैं लेकर आया हूँ, तो दिक्कत कुछ आने वाली है नहीं भाई। आठ दस लोग तो मुझे चाहिए पूरे स्टैक्स पूरे। तो एंड ये क्या चीज़ है, फ्लावर कॉर्न, इससे क्या भाई, ये तो गायब ही हो गया। मुझे लगा यार मेरे पास आएगा बट नहीं आया। ठीक है कोई नहीं, यहाँ से हम तोड़ते हैं। एंड मैं ना शेयर भी लेके आया हूँ, तो बहुत सारी मुझे जो है पत्तियाँ भी चाहिए होगी, लीव्स चाहिए होगी जंगल लोग की, तो वो भी चाहिए थोड़ी बहुत सजावट के लिए, तो काफ़ी अच्छी लगेंगी। एंड यहाँ से जो सैपलिंग्स मिलेगी, एंड वेट क्रीपर बच गए भाई, शील्ड से बच जाते हैं। एंड वेट यहाँ पर मुझे केला दिखा, यस यस बनाना मिला है हमें भाई, इसका क्या यूज़ होगा, बट चलो मिला तो है बनाना। एंड क्रीपर फट के यार बनाना देके गया है, ये भी ठीक है। एंड यहाँ पर हमें बम्बूज भी मिल गए, जो भी ठीक है यार, काफ़ी अच्छी बात है। बम्बूज मिल गए, यहाँ पर हमें वाटरमेलन्स भी मिल जाएंगे, तो काफ़ी सारी चीज़ें मिल जानी चाहिए। वैसे यहाँ पर हमें ना थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि कहीं से भी मॉब्स आ सकते हैं, कोई भरोसा नहीं है उनका। तो ज़्यादा पंगा लिए बिना फटाफट से लकड़ी काटते हैं, अपना काम करते हैं एंड निकलते हैं। वेट, ये कौन है? स्केलेटन नहीं यार, स्केलेटन नहीं है, ये हंटर है भाई। ये कैसा प्राणी है? एंड यहाँ पर शायद से जंगल में ये शिकार करने निकले हैं, बट इनका शिकार हो गया है। चलो ठीक है भाई, मतलब यार मैं मेरे को लगा स्केलेटन आया है, बट चलो ठीक है, फटाफट से ना लकड़ी इकट्ठा करते हैं एंड then जो है निकलते हैं यहाँ से। तो वापस आ चुका हूँ मैं जंगल बायोम से, लकड़ी मैंने इकट्ठा कर ली है, जो भी ज़रूरत की चीज़ें थी सारी इकट्ठा कर ली है एंड अगले कुछ दिन सिर्फ घर बनाने में लगने वाले हैं। तो यार बहुत दिनों की मेहनत के बाद फाइनली हमारा घर जो है बनके रेडी है एंड लेट्स सी कैसा लग रहा है यार, बताना जरूर। जंगल लोग से बनाया है पूरा, बीच में कोबल स्टोन का यूज किया है। सिंपल सा घर है, ज्यादा कुछ कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, बस काफी ज्यादा जो है अच्छा सा लग रहा है। इसके आसपास ना हम थोड़ा बहुत और डेकोरेशन करेंगे बाद में, इंटीरियर पूरा बाकी है, एक्सटीरियर भी बाकी है, तो वो हम बाद में कर लेंगे। बट अभी आप इसको देखो यार, थोड़ा सा यूनिक सा, काफी अच्छा सा लग रहा है यार, मस्त सा लग रहा है यहाँ से घर। तो अभी ना मैं आपको अंदर चल के बताता हूँ, उससे पहले साइड से देख लेते हैं कैसा लग रहा है। सेम जैसा सेम डिज़ाइन है चारों तरफ, आगे से देखो पीछे से देखो कहीं से भी देखो सेम टाइप की डिज़ाइन है। एंड पीछे वैसे कुछ नज़ारा है नहीं, कांच वाच मैंने ऐसे ही रखे हुए हैं तो ज़्यादा कुछ फ़र्क पड़ने नहीं वाला इससे। अभी चलते हैं अंदर एंड वैसे इंटीरियर में ज़्यादा कुछ है नहीं, बट अंदर चल के आपको दिखा लेता हूँ, दिखा देता हूँ कि मतलब कितना ज़्यादा बड़ा है। यहाँ पर रूम हो गया है इस साइड में, इस साइड में एक और रूम हो गया, एक स्टोरेज बना देंगे, एक जो है हम एन्चेंटमेंट के लिए बना देंगे एंड सोने की भी व्यवस्था हो जाएगी। एंड यहाँ से हम में भी बाहर जाने के लिए एक रास्ता भी बना सकते हैं ताकि ना हम बाहर का जो है सही से नज़ारा देख सकें। एक काम करते हैं, यहीं से तोड़ देते हैं इसको ताकि हम ना छत पे जा सकें। एंड यहाँ पर बाद में ना एक डोर लगा देंगे ताकि ना आराम से हम छत के ऊपर आ सके, क्योंकि यहाँ से ना नज़ारा काफ़ी जो है ज़बरदस्त लगने वाला है। ये देखो भाई कितना ज़्यादा ज़बरदस्त लग रहा है, पूरा विलेज को हम देख सकते हैं, आसपास का एनवायरनमेंट देख सकते हैं, खूबसूरती को निहार सकते हैं। एंड सामने की तरफ अपना भालू भी देख सकते हैं भाई, बियर भी वहीं पे घूम रहा है, बट उसको ना मुझे देखना पड़ेगा यार, पकड़ के लाना पड़ेगा उसको, क्योंकि भाई सामने वाला आइलैंड पे ही है एंड यहाँ से दिख रहा है भाई, एंड नज़ारा काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है। ओके, तो वीडियो को करते हैं यहीं पर एंड। आई होप कि आप लोगों को आज की जो है वीडियो पसंद आई होगी। अभी तो बहुत ज़्यादा खतरे आने वाले हैं इस वर्ल्ड में, बहुत सारे एनिमल से हमारा सामना होगा, बहुत सारे मॉन्स्टर्स से भी होगा। तो आई होप कि आप लोगों को जो है आज की वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो लाइक करना, चैनल पर नए हो तो यार सब्सक्राइब ज़रूर से करिएगा। एंड हाँ, ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में जाके ज़रूर से बताना। तो मिलता हूँ सबसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।